ओम श्री परमात्मने नमः। मैं प्रोफेसर हरि हृदय अवस्थी Awasthi's Ayurveda anatomy and Yoga and Spirituality channel पर आप सभी का स्वागत करता हूँ। मैं पंचतंत्र की एक कहानी सुनाने जा रहा हूँ। आप लोग ध्यान से सुनेंगे, सीखेंगे। तो आज की जो कहानी है, उसको एक जो है तालाब था और तालाब में के पास में जो है एक सारस था और बहुत सारी मछलियाँ थीं और एक केकड़ा रहता था। तो सारस जो है बहुत उम्रदार हो गया और अब वो मछलियों का शिकार करने में असक्षम अपने को महसूस कर रहा था। वैसे तो वो रोज़ बहुत सारी मछलियों का शिकार कर लेता था, लेकिन अब उस में उतनी शक्ति नहीं रह गई थी। तब उसने बहुत ही चालाकी से सोचा कि अब मैं मछलियों का शिकार कैसे करूँ। तब उसने एक दिन जो है बहुत रोनी सी सूरत बना करके और जो है तालाब के किनारे बैठ गया और वहाँ पे केकड़ा आया और केकड़े ने कहा कि चाचा क्या हो गया है, आप आज मछली का शिकार नहीं कर रहे हो और यहाँ पे बहुत दुखी बैठे हो, क्या बात है? तो सारस ने केकड़े से कहा कि देखो भाई, अभी बहुत से लोग यहाँ आए थे और जो है वो ये कह के गए हैं कि हम जो है यहाँ से मछलियों को पकड़ ले जाएंगे और इस तालाब में जो है बहुत सारी मिट्टी डाल के इस तालाब को पाट देंगे और यहाँ पे हमें एक बहुत बड़ी बिल्डिंग बनानी है। तो ऐसा उन्होंने कहा है, तो मैं इसलिए दुखी हूँ कि हम सब फिर कहाँ जाएंगे, बिना पानी के कैसे रहेंगे। तो ये बात सुन करके वो केकड़ा जो है भी दुखी हुआ और वो तालाब में नीचे गया और उसने सारी मछलियों को ये खबर सुनाई कि जो है सारस ने बहुत सारे आदमी देखे और वो आदमी ये कह रहे थे कि इस तालाब को अब हम लोग बंद कर देंगे और जो है ऐसी बातें होने लगी। तो अब जो है वो सारस के पास मछलियाँ आईं और केकड़ा आया कि भाई उसी से कोई उपाय पूछा जाए। तो सारस ने कहा कि देखो भाई, ऐसा है कि अगर आप बहुत ज़्यादा कुछ करोगे तो आ, कुछ बच नहीं सकते, लेकिन एक चीज़ है कि जो है मैं आपको यहाँ से अपनी चोंच में पकड़ करके दूसरे बड़े तालाब में छोड़ दूँगा और जिसमें आप लोगों का जीवन जो है सुरक्षित रहेगा और आप सब बच सकते हैं। तो उन लोगों के आने से पहले मैं आपको दूसरे तालाब में छोड़ देता हूँ। तो ये कह करके मछलियाँ जो है सारी मछलियाँ चिल्लाएं कि पहले मुझे, पहले मुझे, पहले मुझे छोड़ दो, पहले मुझे छोड़ दो, पहले मुझे छोड़ दो। तो वो जो है इस तरीके की बातें चलने लगी। तो सारस ने कहा अच्छा भाई चिंता ना करो, मैं थोड़े थोड़े करके जितनी मेरी चोंच में आएंगी चार पाँच चार पाँच एक साथ जो है ले जाके मैं तो धीरे धीरे सबको छोड़ दूंगा। तो ऐसा करके उसने अपनी चोंच में जितनी भर सकती थी पाँच छः मछलियाँ एक साथ भरी और वो उड़ चला। और उड़ते हुए जब उसने देखा कि एक पत, बड़ा सा पत्थर है, उसके पास उतरा और मछलियों को उसमें नीचे रखा और फिर एक एक करके सारी मछली खा ली। और फिर वो थोड़ी देर आराम करके फिर उड़ चला, फिर तालाब के पास आया और फिर उसने जो है फिर चार पाँच मछली पाँच छः जो है अपने चौंचे भरी। इस प्रकार वो फिर जो है उड़ा और फिर उसी पत्थर के पास ले जा करके उसने जो है उन मछलियों को फिर धीरे धीरे खा लिया। इस प्रकार वो जो है कई चक्कर लगाते हुए उन्हें पकड़ करके छोड़ता, छोड़ने का बहाना लेकर के उनका शिकार करके खाने लगा। तो जो है इस तरीके से बहुत सारी मछलियों का शिकार हो चुका था। अब जो है केकड़े के दिमाग में पता नहीं कुछ शक घुमा और उसने कहा कि देखो भाई पता नहीं क्या बात हो रही है और ये ऐसे जो है कुछ ना कुछ गड़बड़ है, कुछ ना कुछ गड़बड़ है। तो ये उसके दिमाग में आया विचार। तब उसने जो है सारस से कहा कि भाई देखो तुम मछलियों ही को सबको ले जा रहे हो, मेरे को भी ले जाके कृपया मेरे को भी छोड़ दो जिससे मैं भी बच सकूं। तो वो पहले तो जल्दी सारस तैयार नहीं हुआ, लेकिन जो है जब उसने बहुत कहा तो जो है सारस ने कहा कि चलो अच्छा मैं तुमको छोड़ देता हूँ, तो तुम्हें भी छोड़ देता हूँ। तो उसने जो है केकड़ा उसके गले को पकड़ करके और चल दिया। और चलने के बाद वो सारस उड़ा, केकड़ा उसके गर्दन को पकड़े हुए था और उड़ते हुए वो जो है उड़ते हुए उसी पत्थर के पास नज़दीक में पहुंचा। तो उसने केकड़े ने ऊपर से देखा और उससे कहा कि तुम ये कहाँ पे उतर रहे हो, यहाँ तो कोई पानी की जगह नहीं है, कोई तालाब नहीं है, और ये तुम कहाँ उतर रहे हो? तो उसने कहा नहीं, तुम अभी दे, देखोगे और यहीं पे बहुत आराम मिलेगा और तुमको यहीं मैं जो है थोड़ा देर हम लोग रेस्ट करेंगे, आराम करेंगे, फिर हम चलेंगे। तो जैसे जैसे वो पत्थर के नज़दीक पहुँचा पहुँच रहा था तो केकड़े ने देखा कि वहाँ तो मछलियों की हड्डियाँ पड़ी हुई हैं और चारों तरफ उस पत्थर के। तो उसको जो है ये, ये समझने में देर नहीं लगी कि ये सारी मछलियाँ ये जो है सारस यहाँ लाता था और उसने खा ली हैं और ये हड्डियाँ उसका प्रमाण हैं। तो अब जो है केकड़े का दिमाग घूमा और उसने अपने पंजों से और अपने दांतों से उसकी गर्दन को और कस के दबाया और दबाता चला गया। और वो चिल्लाने लगा सारस कि मुझे छोड़ दो, और मुझे ऐसा क्यों कर रहे हो, मैं तो तुमको तालाब की तरफ ले जाने वाला हूँ। लेकिन वो केकड़ा जान चुका था, तो केकड़े ने उसकी बात को नहीं माना और उस पंजे को से और कस के उसकी गर्दन दबाई और जो है वो उसको मार डाला। तो सारस इस प्रकार मर गया। दुष्ट था सारस और उस दुष्ट सारस को केकड़े ने मार दिया। और फिर केकड़ा धीरे धीरे रेंगता हुआ पुनः फिर उस तालाब के पास आया और उसने मछलियों को बताया कि वो जो सारस था उसने एक झूठी कहानी बनाई थी और सारी मछलियों को वो खा करके पत्थर के पास डाले हुए है और अब आप सबको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने अब उस सारस को मार दिया है। तो मछलियाँ बहुत खुश हुई, प्रसन्न हुई और वो जो है उसी से फिर से तालाब में रहने लगी और उसको बहुत, केकड़े को बहुत बहुत धन्यवाद दिया। तो इस कहानी से जो शिक्षा मिलती है कि कपट का व्यापार सदा नहीं चलता, झूठ सदैव नहीं चलता, एक ना एक दिन अगर आप झूठ, बेईमानी, चोरी, मक्कारी, धोखेबाजी अगर समाज के साथ करते हैं तो एक ना एक दिन सामने आ जाती है और तब आपके ऊपर कोई विश्वास नहीं करता और आपके समाज आपके प्राण ले लेना चाहता है। तो इस प्रकार वो सारस ने धोखा दिया तो केकड़े ने उसको मार दिया। तो जो दूसरों को धोखा देता है उसे एक ना एक दिन सजा भोगनी ही पड़ती है। जो धोखेबाज को मारता है उसको यश का भागी होता है, क्योंकि केकड़े को, को फिर सब लोगों ने उसकी तारीफ की क्योंकि उसने जो है धोखेबाज को मारा। तो एक तो जो सारस था वो धोखेबाज कहलाया और उसको जो है मारा केकड़े ने, तो केकड़े को यश मिला। तो इस प्रकार ये कहानी पूरी हुई। अगर आपको ये कहानियाँ पसंद आ रही हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और अपने छात्रों में, विद्यार्थियों में और इस को शेयर करें, जिससे कि सभी को इस पंचतंत्र की कहानियों से ज्ञान मिले। और धोखा देना अच्छी बात नहीं है, झूठ बोलना, चोरी करना, दूसरों को प्राण का हरण करना ये अच्छी बात नहीं है। Thank you, thank you all.